नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। MP News के न्यूज रूम से आज हम प्रदेश के कई बड़े मुद्दों की सर्जरी करने जा रहे हैं। जी हां, हम तब बात करेंगे प्रदेश के उन चार बड़े मुद्दों की जिसके पीछे और उन खबरों की सच्चाई क्या है, इस तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे। और इन सर्जरी करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडिटोरियल टीम के संदीप मीणा और राहुल पटेल, जो आपको बताएंगे कि खबरों के पीछे की हकीकत क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल गौर की। जी हां, विधानसभा चुनाव के टाइम भी जब बाबूलाल गौर को टिकट नहीं मिला था तब भी उनके बगावत के सुर तेज होते नजर आए थे और उनके पार्टी बदलने के सुर भी लगातार तेज होते जा रहे थे, जिसको लेकर बीजेपी ने उनको कई सारी हिदायत दी थी और फिर वे वापस बीजेपी में शामिल हो गए थे और उन्होंने अपने बगावत के सुर थाम लिए थे। और अब बाबूलाल गौर ने एक और बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि अब मैं किसी भी रेस में शामिल नहीं हूं, जिसके पीछे सियासी हलचलें काफी तेज हो गई हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं राहुल पटेल। राहुल, बताइए कि किस तरह से बाबूलाल गौर ने बयान दिया है कि अब वे किसी भी रेस में शामिल नहीं है और इस तरह का बयान उन्होंने तब दिया है जब बीजेपी के प्रत्याशियों की लिस्ट आने वाली है, तो क्या कुछ कारण सामने आ रहे हैं उनके इस बयान के पीछे?
देखिए नम्रता, सबसे बड़ी बात ये कि जो मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव की टिकटों का ऐलान होने वाला है और ऐन वक्त पहले बाबूलाल गौर का इस तरह से सियासी मोहभंग होना भी एक बड़ी चीज़ का संकेत दे रही है। मैं इसके पीछे की एक खबरें की जो सच्चाई है और हकीकत मैं आपको बताना चाहूँगा। जिस प्रकार कल जयप्रकाश नड्डा ने, जेपी नड्डा ने पूरी तमाम एक सौ चौरासी की जो पहली लिस्ट है भारतीय जनता पार्टी की वो अनाउंस की, उसमें सबसे बड़ी बात थी कि पार्टी को खड़ा करने वाले एक बड़े नेता या यूं कहें कि अपने आप में एक भारतीय जनता पार्टी कहे जाने वाले लाल कृष्ण आडवाणी का टिकट सूची में नाम नहीं था। कारण बताया गया कि उनकी उम्र ज़्यादा है। तो वहीं अगर हम बात करें वो 91 इयर्स के हैं और इक्यानवे साल में भारतीय जनता पार्टी ये, ये बातें कर रही है कि उम्र ज़्यादा होने के कारण उनको रेस्ट दिया गया है। वहीं बात करें बाबूलाल गौर की तो बिल्कुल वही टाइमिंग के नेता हैं। अगर लाल कृष्ण लाल कृष्ण आडवाणी इक्यानवे साल के, वहीं बाबूलाल गौर दस बार के विधायक, पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व गृह मंत्री, अट्ठासी साल के, एटी एट, एटी एट ईयर्स के। तो ऐसे में उम्र बहुत ज़्यादा है और भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पहली टिकट सूची में यह साफ तौर पर कर दिया है कि उम्र दराज नेताओं पर किसी भी प्रकार की मेहरबानी या किसी प्रकार पर उन पर विश्वास नहीं किया जाएगा। यानी पॉलिसी बन चुकी है, जो उम्र दराज नेता हैं उन्हें किसी भी कीमत पर टिकट नहीं दिया जाएगा। तो टिकटों के पहले बाबूलाल गौर का ये बयान आत्मरक्षक बयान है, ताकि ऐसा ना हो कि कल से टिकट ना मिले, उन्हें फिर मीडिया के सामने बगावत करने पर उतारू होना पड़े। मैं आपको बताना चाहूँगा अट्ठासी साल की उम्र है, लेकिन वो बेबाक हैं, अभी भी फिट हैं, अभी भी चुनौती देते। बीते दिनों भी उन्होंने दिग्विजय सिंह को चुनौती दी थी कि आप भोपाल से आइए और लड़िए। भोपाल से चुनाव जीतना लोहे के चने चबाने जैसा है। तो मैं नम्रता बताना चाहूँगा कि एक रक्षात्मक बयान है, चूँकि उन्हें भी इल्म हो गया है, इस बात का इशारा हो गया है कि उन्हें टिकट में भोपाल से टिकट नहीं मिलने वाले वाली है, लिहाजा वो सुरक्षित बयान रखते हुए यह कहते हुए नजर आए कि मैं किसी भी दौड़ में शामिल नहीं हूँ।
जी बिल्कुल, तो लगातार अभी तक राजधानी भोपाल से लोकसभा सीट के लिए टिकट की हुंकार भर रहे बाबूलाल गौर के अब सुर थमते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं जब बीजेपी ने अपनी पहली प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करी तो उसमें जिन्होंने जो बीजेपी के वरिष्ठ नेता है लालकृष्ण आडवाणी, जिन्होंने बीजेपी पार्टी को फर्श से अर्श तक पहुंचाने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी, उनका नाम नहीं आया और शायद इसी को देखते हुए बाबूलाल गौर ने अब इस रेस से हटने का फैसला किया है। बढ़ते हमारी दूसरी खबर की ओर, जो है पूर्व मुख्य पूर्व मंत्री अर्चना चिटनिस को लेकर। जी हां, खंडवा सीट से ले, को लेकर अब लोकसभा टिकट के लिए दावेदारी फंसती जा रही है। खंडवा लोकसभा सीट में पेच फंसता जा रहा है और क्या है ये पूरा मामला, जानेंगे हमारे संवाददाता संदीप मीणा से।
जी बिल्कुल नम्रता, देखा जाए तो बीजेपी ने कल अपने एक नामों का जो है ऐलान किया, पहले लिस्ट जारी हुई है उसमें, और ये माना जा रहा था कि मध्य प्रदेश की कई ऐसी सीटों का नाम ऐलान होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और पूरी जो उनतीस सीट हैं उस पर लगातार बीजेपी ने अपना सस्पेंस बरकरार रखा। और अगर बात की जाए मध्य प्रदेश के जो लोकसभा सीट है तो वहाँ पर बीजेपी के जो दावेदार है, टिकट के दावेदार है, उनमें उनमें टिकट को लेकर खींचतान मच रही है। अगर खंडवा सीट की बात करें तो यहाँ से मौजूदा सांसद और प्रदेश भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष जो है नंद कुमार सिंह चौहान लगातार टिकट की आस में हैं। और वहीं अगर पूर्व मंत्री अर्चना चिटनिस की बात करें तो विधानसभा चुनाव में हार के बाद अब उन्होंने लोकसभा चुनाव की तैयारियां तेज कर दी और टिकट को लेकर अपनी दावेदारी भी तेज कर दी। और इसी को लेकर पूरे संसदीय क्षेत्र में अर्चना चिटनिस की लगातार सक्रियता जारी है और कई क्षेत्रों में उनका ताबड़तोड़ दौरा भी है, जिसको लेकर सांसद नंद कुमार सिंह चौहान परेशान नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं उनको ऐसा लग रहा है, क्योंकि अगर बात की जाए नंद कुमार सिंह चौहान की तो उनके जो कई विवादित बयान हैं या उनके जो पिछले कुछ विवाद हैं या फिर जब वो पार्टी के अध्यक्ष रहे, प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर थे, उस दौरान जो पार्टी संगठन में अंतर्विरोध से जो पार्टी के जो कार्यकर्ता थे वो नाराजगी, तो तमाम समीकरण को देखते हुए या फिर क्षेत्र में सांसद जी का रिपोर्ट कार्ड को देखते हुए जनता में लोकप्रियता और उनका जो किस तरीके से उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र में विकास के तमाम पैरामीटर्स को देखते हुए ये माना जा रहा है कि मौजूदा सांसद नंद कुमार सिंह चौहान को पार्टी आलाकमान ने घर बैठाने की तैयारी कर ली है और ऐसे में उनका टिकट कट सकता है। लिहाजा इसी को ध्यान में रखते हुए पूर्व मंत्री अर्चना चिटनिस लगातार राजधानी भोपाल से लेकर देश की राजधानी दिल्ली तक लगातार दौड़ जारी है। अगर बात करें मध्य प्रदेश में पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan की या फिर आलाकमान बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह, तो तमाम ये जो जो टिकट के सिलेक्शन में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उनसे लगातार अर्चना चिटनिस का मेल मिलाप भी जारी है। तो कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि इस बार जो है खंडवा संसदीय सीट पर भाजपा में अंदर ही दोनों नेताओं में आर पार की लड़ाई देखी जा रही है और ये तकरार जब तक नहीं थमनेगी जब तक कि इस पर पार्टी आलाकमान जो है टिकट का ऐलान नहीं कर देता।
जी बिल्कुल, तो पूर्व मंत्री अर्चना चिटनिस लगातार अन्य क्षेत्रों का दौरा कर रही हैं। बुरहानपुर से बाहर निकलकर वो नेपानगर और कई क्षेत्रों का दौरा कर रही हैं, या सीधे शब्दों में कहा जाए तो वो सांसद नंद कुमार सिंह चौहान का टिकट काटने की पुरजोर कोशिश कर रही हैं। तो क्या रणनीति है इसके पीछे, ये जाना है आपने हमारे संवाददाता संदीप मीणा से। और हम बढ़ते हैं अगली अगली खबर की ओर, जिसमें है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जो कमलनाथ हैं उनकी क्या रणनीति है, आखिर वो कठिन सीट से दिग्विजय सिंह और सिंधिया को क्यों चुनाव लड़ाना चाहते हैं, इसके पीछे की असली वजह क्या है, असली रणनीति क्या है? क्योंकि जहां-जहां देखा जा रहा है कांग्रेस पार्टी को अगर मुश्किलें नजर आ रही हैं कि इस सीट से उनका जीतना बेहद मुश्किल है, तो उस सीट से वो दिग्विजय सिंह या Jyotiraditya scindia का नाम आगे कर रहे हैं, कई वरिष्ठ नेताओं का नाम आगे कर रहे हैं। तो क्या रणनीति है, जानेंगे राहुल पटेल से।
देखिए नम्रता, यदि मैं मध्य प्रदेश की राजनीति की बात करूं तो कांग्रेस एक छत्रपों की पार्टी कहा जाता है, जिसके तीन मेन मुख्य जो धुर हैं वो है दिग्विजय सिंह, Jyotiraditya scindia और सीएम कमलनाथ। ये तीन जो बड़े नेता हैं ये तय करते हैं कि पार्टी में क्या होना है क्या नहीं होना है। और जिस प्रकार Jyotiraditya scindia को उत्तर प्रदेश वेस्ट का प्रभार दिया गया है, वो लगातार उत्तर प्रदेश की रैलियों में व्यस्त हैं, वहीं कभी कभार जो है मध्य प्रदेश में भी आकर अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे हैं। एक और बात बताना चाहूँगा नम्रता की, जिस प्रकार से कम सीएम कमलनाथ लगातार ये कह रहे हैं कि दिग्विजय सिंह को कठिन सीट से लड़ना चाहिए, यानी साफ है एक तीर से दो निशाने। पहले कि जिस प्रकार से Jyotiraditya scindia तो जिस प्रकार उन्होंने उत्तर प्रदेश पहुंचा दिया, मध्य प्रदेश की सक्रिय राजनीति में अब बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं रहा, लेकिन कई विधायक आज भी उनके उनको अपना मानते हैं और सारी सियासत के पीछे की ये कहानी है। अपने टॉपिक पे आते हैं, जिस प्रकार से लोकसभा चुनाव की बात करें तो लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस एक तीर से दो निशाने करना चाहती है नम्रता, क्योंकि जिस प्रकार से कुछ ऐसी सीटें हैं, मैं बात बताना चाहूँगा, indore हो गया, भोपाल हो गया, विदिशा हो गया, जबलपुर हो गया, ये कुछ एक ऐसी सीटें हैं जहाँ पर 25 साल से लगातार भारतीय जनता पार्टी का कब्जा रहा है। तो ऐसे में एक तीर से दो निशाने ये करना चाहती कि राजनीतिक आगाज करना चाहते हैं दिग्विजय सिंह। सक्रिय राजनीति से 2003 में उन्होंने संन्यास लिया था, तब से लेकर आज तक वो कोई चुनाव नहीं लड़े हैं। ऐसे में 2019 मिशन 2019 में उन्होंने साफ कर दिया कि पार्टी आला कमान या मेरे नेता राहुल गांधी मुझे जहां से कहेंगे वहां से मैं चुनाव लड़ूंगा। ऐसे में ये स्पष्ट हो गया है कि एक तरफ बयान आता है कमलनाथ का कि आप कठिन सीट से लड़ें, उन्होंने चुनौती स्वीकार भी की, लेकिन फिर अगले ही दिन एक तरह का बयान आता है कि राहुल गांधी मुझे जहां से चुनाव लड़ने का आदेश करेंगे मैं वहां से चुनाव लड़ूंगा। लेकिन साफ तौर पर दिग्विजय सिंह का ये अंदेशा इशारा है कि मैं कमलनाथ को रिपोर्ट नहीं करता हूँ, मेरी रिपोर्टिंग आज भी राहुल गांधी के पास में है। तो साफ तौर पर उन्होंने एक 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 इशारा कर दिया है कि मुझे लड़ना है, लेकिन ये कौन तय करेगा मुझे कहाँ से लड़ना है, वो शख्स है राहुल गांधी। यानी अगर हम पूरी ये सियासी समीकरण की बात करें तो सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है कांग्रेस में। जिस तरह की ये बातें आ रही, विधानसभा चुनाव बहरहाल वो बड़े ही संगठित होकर लड़े थे, लेकिन लोकसभा चुनाव के पहले पहले कहीं एक बार फिर बयानों में ही सही, अंदर खाने ही सही, लेकिन एक बार कांग्रेस फिर से बिखरती हुई नजर आ रही है। लेकिन एक और बात है, जिस तरह से उनका कयास है कि दिग्विजय सिंह indore से चुनाव लड़े, क्योंकि indore जो किला है भारतीय जनता पार्टी का अभेद किला माना जाता है, ऐसे में यदि वहां से जीत मिल जाती है कांग्रेस को तो कांग्रेस पूरी की पूरी एमपी पर दबदबा करेगी, क्योंकि indore जो है वो आर्थिक राजधानी है, व्यापारिक राजधानी है। यहाँ से जितने भी हमारे जिले हैं, प्रदेश के बावन जिले हैं, इक्यावन जिले, सब जगह एक वॉइस जाती है कि मध्य प्रदेश की जो असली सियासत, असली जो राजनीति है वो indore से निकलती है। लिहाजा इसके पीछे कई सियासी समीकरण है, एक तीर से दो निशाना साधने की कोशिश कर रहे हैं कमलनाथ।
जी बिल्कुल, एक तीर से दो निशाना साधने की कोशिश कर रहे हैं कमलनाथ। और जैसे कि राहुल ने बताया कि दिग्विजय ने ये पहले भी कहा है कि मैं आज भी कमलनाथ को रिपोर्ट नहीं करता हूं, राहुल गांधी को अपना रिपोर्ट कार्ड देता हूं। मैं जो भी करता हूं वो राहुल गांधी तक अपनी सूचना पहुंचाता हूं, न कि सिर्फ कमलनाथ तक। तो ये सारे समीकरणों को देखते हुए कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं अंदर खाने अभी भी बिखरती नजर आ रही है। अब बढ़ेंगे हमारी अगली खबर की ओर। अगली खबर है, जब बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी की है तो उसमें बीजेपी के वरिष्ठ नेता जो लालकृष्ण आडवाणी हैं उनका नाम काट दिया गया है। इसको लेकर अभी सियासी हलचलें तेज नहीं हुई हैं, क्योंकि जहां देखा जा रहा है कि बीजेपी नेता और कार्यकर्ता तो अभी चुप्पी साधे हुए हैं, लेकिन कांग्रेस इस पर हमलावर हो गई है। जी हां, कमलनाथ कैबिनेट के मंत्री पीसी शर्मा ने इस पर भाजपा पर हमला बोलना शुरू कर दिया है। तो क्या है ये पूरा मामला, जानेंगे संदीप से।
जी बिल्कुल नम्रता, जैसे कि राहुल ने बताया था कि जो लाल कृष्ण आडवाणी का टिकट काटा है, चूँकि वो उनकी उम्र नाइन्टी वन ईयर की है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये सही भी है कि अब जो है लाल कृष्ण आडवाणी की जो उम्र है वो रेस्ट करने की, और कहीं ना कहीं इसी को लेकर पार्टी आला कमान ने है उनका टिकट काटा है। लेकिन यहाँ पर विपक्ष के हाथ में एक बड़ा मुद्दा भी लग गया है। और अगर बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस के जो कमलनाथ सरकार के जनसंपर्क मंत्री है पीसी शर्मा, उन्होंने इसको लेकर ये निशाना साधा है और उनका ये कहना है कि लाल कृष्ण आडवाणी तो प्रधानमंत्री के दावेदार थे, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा हमला भी है। और मैं बताना चाहूँगा कि अगर अमित शाह की बात करें तो उनका फॉर्मूला था कि पिचहत्तर पार के उम्र के जो नेता हैं उनको टिकट नहीं देंगे, और लेकिन इस बार जिस तरीके से कांग्रेस चुनौती दे रही थी और जिस प्रकार का महागठबंधन की आहट पूरे देश में सुनाई दे रही थी, तो कहीं ना कहीं उसको उसे लेकर ये माना जा रहा था कि पार्टी जो है अपने पिचहत्तर साल का जो फॉर्मूला है उसको साइड में रखकर उन वरिष्ठ नेताओं को भी टिकट देगी जो कि जीत के दावेदार है, जिनकी जीत सुनिश्चित है। लेकिन पिछले कई दिनों से जो मामले हुए हैं उसको कहीं ना कहीं भाजपा एक बार फिर वापस उठकर सामने आई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता भी यहाँ पर एक बार फिर उभर कर सामने आई एयर स्ट्राइक का मुद्दे के बाद। तो कहीं ना कहीं तमाम जो समीकरण बने हैं उसको लेकर ये माना जा रहा है कि बीजेपी अपनी जीत को सुनिश्चित मान रही है और उसी को लेकर जो लाल कृष्ण आडवाणी है, जिन्होंने पार्टी को खड़ा किया है, गांधीनगर उनकी परंपरागत सीट है और वहाँ से उनका टिकट काट दिया है और अमित शाह को टिकट दिया है। तो कहीं ना कहीं इसको लेकर जो मध्य प्रदेश से लेकर पूरे देश की सियासत गर्म हो गई, विपक्ष लगातार हमला बोल रहा है। उनका विपक्ष का ये कहना है कि जब पार्टी ने पहले तो लाल कृष्ण आडवाणी को जो है जो मार्गदर्शक मंडल होता है उसमें डाल दिया और फिर अब उनके परंपरागत सीट को भी छीन लिया, तो कहीं ना कहीं विपक्ष का बड़ा आरोप भी है, बड़ा निशाना भी है और ये कोशिश कर रही है विपक्ष ये दिखाने की कि बीजेपी अपने ही वरिष्ठ नेताओं का सम्मान नहीं कर रही है तो देश की जनता का कैसे सम्मान करेगी। तो फिलहाल और भी लिस्ट आने वाली है। मध्य प्रदेश में भी बाबूलाल गौर लगातार दावेदारी कर रहे थे, लेकिन आडवाणी जी का टिकट कटा तो उन्होंने इस दौड़ से इस दौड़ से खुद को अलग कर लिया। तो आने वाले दिनों में कई और भी ऐसे बुजुर्ग नेता देखने को मिलेंगे जिनके टिकट बीजेपी काटेगी और कई ऐसे मौजूदा सांसद भी देखने को मिलेंगे नम्रता, जिनको बीजेपी घर बिठाएगी, क्योंकि इस बार मिशन 2019 का जो रण है वो भाजपा और कांग्रेस दोनों के लिए आसान नहीं है, चुनौती बराबर की है, मुकाबला कांटे का है। लिहाजा भाजपा फूंक फूंक कर कदम रख रही है और ऐसा कोई भी रिस्क नहीं उठाना चाहती है जिसको लेकर भाजपा को मुश्किल का सामना करना पड़े।
जी बिल्कुल, फूक फूक कर कदम रख रही है कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियां, क्योंकि इस बार कड़ा मुकाबला है, कड़ी टक्कर होने की संभावना है। और जैसा कि देखा गया था कि विधानसभा चुनाव के समय भी बीजेपी को पूरा विश्वास था कि मध्य प्रदेश में उसी की सरकार बनेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अचानक से सत्ता पलट गई और पंद्रह सालों के बाद कांग्रेस फिर से सत्ता में आ गई। लिहाजा अब लोकसभा चुनाव के मद्देनजर फूंक फूंक कर कदम रखेगी बीजेपी पार्टी और साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी भी। आ, हम कल फिर हाजिर होंगे नए मुद्दों के साथ और कई सारे मुद्दों की सर्जरी करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।